हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है एक बार फिर से आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, मैगी जो है, मैगी हर किसी को बनाना आता है, कोई भी हो, चाहे जिसको खाना बनाना नहीं भी आता हो उसको मैगी बनाना ज़रूर आता है। तो आज हम बनाएंगे मैगी। तो चलिए, इसके लिए मैंने यहाँ पे कैटल ले लिया है। तो कैटल के अंदर सबसे पहले मैंने यहाँ पे डाला है छोटे छोटे टुकड़ों में कटा हुआ आलू, और इसके साथ डालेंगे हम टमाटर। एक टमाटर को मैंने रफली चॉप करके फिर डाला हुआ है। इसी के साथ हम डालेंगे एक प्याज, इसको भी रफली चॉप करके मैंने डाल दिया है। आलू अगर आपको पसंद हो तो आप डालना, अगर पसंद ना हो तो आप स्किप कर सकते हो। तो मुझे पसंद है तो इसलिए मैंने थोड़ा सा डाला हुआ है। तो इसके बाद हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे इसमें। पानी ऐड करने के बाद कैटल का स्विच जो है ऑन कर देंगे। तो ये आप देख सकते हो थोड़े टाइम के बाद इसमें से धुआँ निकलना स्टार्ट हो गया है और धीरे धीरे जो है पकना स्टार्ट हो गया है। तो इस टाइम पे हम नमक डालेंगे। नमक हम इस हिसाब से मिलाएंगे क्योंकि नमक जो है, जो मैगी के टेस्ट मेकर के अंदर भी नमक होता है, तो हम ज़्यादा नहीं मिलाएंगे, बस थोड़ा सा सब्जियों के हिसाब से हल्का सा नमक डाल देंगे। इसके बाद हल्का सा हल्दी का पाउडर भी मैंने यहाँ पर मिलाया हुआ है, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। तो हल्दी और नमक को हम अच्छे से मिला देंगे टमाटर, प्याज और आलू के साथ, और फिर से हम पकने के लिए इसको छोड़ देंगे। तो थोड़े टाइम के बाद आप देख सकते हो इसका पानी जो है वो सूख चुका है। तो इस टाइम पे हम क्या करेंगे, और थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और आलू टमाटर जो है धीरे-धीरे पकना स्टार्ट हो गया है। यहाँ पे टमाटर मैश होना भी स्टार्ट हो गया है। तो हल्का सा पानी मैंने यहाँ पे मिला दिया है और पानी मिलाने के बाद अच्छे से मिला देंगे पानी को, ताकि नीचे से जल ना जाए, नीचे से लगना नहीं चाहिए, नहीं तो आपका कैटल ख़राब हो सकता है। इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखना। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, फिर से पकने के लिए छोड़ देंगे। थोड़े टाइम के बाद आप देख सकते हो इसका पानी फिर से सूख चुका है। इस टाइम पे हम क्या करेंगे, मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पे आलू हमारा कुक हो चुका है, तो हमारे जो मैगी के अंदर टेस्ट मेकर आता है मैगी मसाला, वो हम डाल देंगे। तो यहाँ पे मैं चार पैकेट मैगी बना रहा हूँ, तो चार पैकेट के हिसाब से मैंने तीन पैकेट जो टेस्ट मेकर होता है वो तीन पैकेट डालूंगा मैं पहले, और बाकी का एक पैकेट जो है मसाले का वो मैं रख दूंगा, बाद में हम इस पर गार्निशिंग में यूज़ करेंगे। इससे क्या होगा, ऊपर से हम डाल देंगे मैगी के ऊपर तो खाने में और ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मसाला डालने के बाद हम थोड़ा सा और पानी ऐड कर देंगे क्योंकि हमें मैगी भी इस पर बॉयल करना है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है और इसके बाद हम क्या करेंगे, मैगी का जो चार पैकेट मैंने मैगी लिया है वो हम डाल देंगे कैटल में। तो यहाँ पे मैं अपने लिए बना रहा हूँ तो चार पैकेट मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ। आप जितने जन के हिसाब से बनाओगे उतने हिसाब से आप पैकेट डाल देना। तो यहाँ पे सिंपल सा मैंने डाल दिया है मैगी को। मैगी को डालने के बाद हल्के हाथों से उसको मिला देंगे और ये पकने के बाद अपने आप मिल जाता है। तो आप थोड़े टाइम के बाद देख सकते हो मैगी जो है वो अच्छे से घुल मिल गया है आलू, टमाटर और प्याज के साथ। तो और थोड़े टाइम तक हम इसको पका लेंगे और ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। तो थोड़े टाइम के बाद आप देख सकते हो इसका पानी भी जो है हल्का हल्का सूखने लग चुका है। हम इसका सारा पानी सुखा लेंगे। तो पानी सुखाने के यहाँ पे देख सकते हो सूख चुका है और कैटल का स्विच ऑफ कर देंगे और हम निकाल लेंगे मैगी को। तो हमारा जो मैगी है वो बन के बहुत जल्दी तैयार हो गया है। और इसके ऊपर से हम जो टेस्ट मेकर बचा के रखा था मसाला, मैगी मसाला, वो हम छिड़क देंगे। इससे टेस्ट जो है वो बढ़ जाता है और इसका खाने का भी अच्छा लगता है। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।